Hello friends, welcome back to our channel GYAN MATHIKA। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने टेंसेस सीरीज कंप्लीट कर ली है और टेंसेस के बाद अब Modals सीरीज चल रही है। तो Modals का पहला लेक्चर अगर आपने नहीं देखा है तो वो देख लीजिएगा। बाकी अब चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। तो ये सब चीज़ें हम लोगों ने कल पढ़ी थी, ऑक्सिलरी वर्ब, Modals वर्ब, ऑक्सिलरीज, ये सब होते क्या? ऑक्सिलरी वर्ब जो हमारे हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं। जैसे कि एक स्टेटमेंट लिखता हूँ, I am going to market, ठीक, एक ये स्टेटमेंट है। I was going to market. अब कौन सा पास्ट है कौन सा प्रेजेंट है ये आपको कैसे पता चलता है? इस वाले वर्ब से, ठीक। तो ये दोनों वर्ब क्या है? ये दोनों ऑक्सिलरी वर्ब है। ऑक्सिलरी वर्ब, ऑक्सिलरी मतलब होता है किसी की जगह, उसी की जगह कोई चीज है उसकी जगह दूसरी चीज को इस्तेमाल कर लेना उसके जैसे, ठीक। तो ऑक्सिलरी वर्ब आपको हेल्प करता है पहचानने में कौन सा फॉर्म में है टेंस, मतलब प्रेजेंट में है कि पास्ट में है कि फ्यूचर में है, ठीक। जैसे कि एक और लिख देते हैं, I will go to market, एक स्टेटमेंट है। तो देखिए गो तो मेन वर्ब है क्योंकि जाना, जाना हमारा काम है, जो काम कर रहे हैं हम वो क्या है, जाना, ठीक, गो। लेकिन वो किस टेंस में कर रहे हैं वो एम, वॉज और विल से पता चल रहा है कि प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर में हम कर रहे हैं। तो ये जो ऑक्सिलरी वर्ब है ये हमें टेंस आइडेंटिफाई करने में भी हेल्प करता है। दूसरी चीज ये होती है, ये जो होना ये अपने आप में भी एक वर्ब होता है। कभी-कभी ये मेन वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। जैसे I am Goku, एक स्टेटमेंट मैंने पढ़ाया था अपने टेंसेस लेक्चर में। तो मैं गोकू हूं, इसमें कोई मेन वर्ब देखिए नहीं है, मेन वर्ब एब्सेंट है, ठीक। तो होना भी एक तरीके का वर्ब होता है कि जैसे मैं एक स्टूडेंट हूं, I am a student, या फिर I am a teacher. तो इस तरीके से कई सारे वर्ब्स होते हैं जो हम लोगों ने यूज कर रखे हैं यहाँ पर, ठीक। तो ये चीज आपको समझ में आ गई ना कि हम लोग जितने भी यूज कर रहे हैं मॉडल ऑक्सिलरीज, उनके अलावा जो ऑक्सिलरी वर्ब्स है वो हमारे किस चीज में काम आते हैं, वो हमें बताने के काम आते हैं कि अच्छा ठीक है ये ये चीजें एग्जिस्ट कर रही हैं और किस टेंस में एग्जिस्ट कर रही हैं। और फिर जाके कई बार उनको as a main verb use किया जाता है, जो कि अपने आप में क्या होता है, होना, होना भी एक मेन वर्ब है, ठीक। तो ये चीजें सीख ली। अब दूसरी चीज पे आते हैं कि मॉडल ऑक्सिलरीज क्या होते हैं। मॉडल ऑक्सिलरीज जो होते हैं वो आपके मूड को डिटेक्ट करने के लिए होते हैं कि आपका मूड क्या है। कभी आप गुस्सा भी होके बोल सकते हैं, प्यार से भी बोल सकते हैं, किसी के लिए कामना कर सकते हैं, किसी को ऑर्डर दे सकते हैं, किसी से परमिशन मांग सकते हैं। तो ये जो भाव होते हैं ना, ये भाव पता चलते हैं हमें किन से, मॉडल ऑक्सिलरी से। इनको भी हम वर्ब की तरह भी यूज कर सकते हैं और ऑक्सिलरी वर्ब की तरह भी यूज कर सकते हैं। मतलब ये मेन वर्ब भी हो सकते हैं, मेन वर्ब और ऑक्सिलरी वर्ब दोनों की तरह यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो ये चीजें जो ये Modals की लिस्ट है वो आपने पीछे के लेक्चर में भी देखी होगी और कुछ बातें वहां पे पीछे के लेक्चर में डिस्कस की गई हैं, तो आप वहां जाकर के देख सकते हैं। चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ।
तो किस टाइप के मूड्स को डिटेक्ट करते हैं? Permission, ability, possibility, suggestion and advice, promise, intention, request, necessity, compulsion, prohibition, wish, prayer, duty या ऑब्लिगेशन। तो इस तरीके से कई सारे आपके मूड्स को डिटेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको सिखाती हैं कि किस तरीके से हमें Modals को यूज करना और उनसे कौन-कौन से भाव व्यक्त हो सकते हैं। प्लीज पिछला लेक्चर जरूर देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखा, क्योंकि उसमें कुछ मॉडल ऑक्सिलरीज कवर कर लिए गए, जैसे मे, माइट, ये सब, कैन, कुड, ये सब कवर किए जा चुके हैं। फिर अब आते हैं नए मॉडल पे अपने। तो सबसे पहले होता है should. Future in the past की तरह जब यूज किया जाता है तो देखिए ये मैंने उसमें भी बताया था कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट यानी कि नरेशन में ये यूज होता है, ठीक, नरेशन में डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ठीक। तो इसमें नरेशन में भी यूज होता है और नरेशन को ही हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी बोलते हैं। फिर कभी-कभी एक्टिव पैसिव में भी किसी तरीके से यूज किया जा सकता है इनको, ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा। तो फ्यूचर इन द पास्ट में तो जैसे शैल से ही इसका पास्ट फॉर्म जो है, पास्ट फॉर्म वो शुड है, तो ये चीज को ध्यान में रखिएगा, ठीक। शैल का पास्ट फॉर्म है शुड. तो फिर ड्यूटी ऑब्लिगेशन के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे फ्यूचर इन द पास्ट का एक एग्जांपल स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, I told you that I should pass the exam, मैं तुम्हें बताया था कि मैं एग्जाम पास कर लूंगा, ठीक। फिर ड्यूटी ऑब्लिगेशन, जैसे कि आप किसी को कहते नहीं ये तुम्हारा कर्तव्य है कि तुम्हें ये करना चाहिए, तो कहते नहीं प्रोमिसेस शुड बी केप्ट, अपने बात की वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है, प्रोमिसेस शुड बी केप्ट, जैसे कि बोलते नहीं प्राण जाए पर वचन ना जाए, तो वही वाली बात है ये। पर्पज वार्निंग, देखिए अब कई बार आप बताते भी है ना किसी को कि कोई पर्पज है कि ये कर सकते हो, या फिर इसको वार्निंग भी दे सकते हैं। तो walk carefully lest you should fall, देखिए लेस्ट के साथ शुड यूज करिएगा हमेशा, ये जब आप कंजंक्शंस पढ़ेंगे तो फिर उस टाइम आपके काम आएगा। लेस्ट के साथ शुड यूज करिएगा जब भी, मतलब अगर कॉम्बिनेशन में यूज करना पड़े तो, तो ध्यान से चलो नहीं तो तुम गिर जाओगे, ठीक। फिर कंडीशन की कंडीशन होती है कि अगर तुमने मेहनत करी होती तो ये हो जाता, should you work hard you will get success. देखिए इफ की जगह हम शुड को यूज कर सकते हैं कुछ जगहों पे, तो ये चीज का ध्यान रखिएगा। फिर should have use to show past obligation, ये यही है, इस तरीके का ही एक यहाँ पर है, पास्ट में आपको कोई चीज को बताना है, तुम्हें अपना काम कर लेना चाहिए था। ऑब्लिगेशन मतलब होता है कि तुम्हारी जिम्मेदारी, दायित्व, उस तरीके का, तो तुम्हें अपना होमवर्क कर लेना चाहिए था। फिर अगले पे आते हैं मस्ट। मस्ट देखिए ऑर्डर देने के लिए यू मस्ट गो देयर, मतलब तुम्हें वहां जाना है, तुम्हें जाना चाहिए। फिर you must finish your homework, तुम्हें अपना होमवर्क कंप्लीट करना चाहिए। तो जब ऑर्डर दे रहे हैं आप किसी को, या फिर एम्फेसाइज भी कर रहे हैं, एम्फेसिस के लिए भी यूज किया जाता है, एम्फेसिस यानी जोर देने के लिए, ठीक।
फिर जाके नेसेसिटी ऑब्लिगेशन, अभी ऑब्लिगेशन का मैंने मीनिंग बताया था, comment बॉक्स में लिखिएगा। नेसेसिटी, नेसेसिटी का मतलब क्या हुआ कि अब मुझे कोई चीज की जरूरत है, जैसे I must leave now, मतलब क्योंकि उसको कुछ काम है, उसको जाना है, तो देखिए शुड भी यूज हो सकता है, पर मस्ट लग गया तो यानी वो जोर दे रहा है कि उसे जरूरी है जाना। फिर पॉसिबिलिटी की बात करें, पॉसिबिलिटी की बात करें तो पॉसिबिलिटी में क्या आ जाएगा, स्ट्रॉन्ग और स्ट्रॉन्ग डिजायर है, मतलब देखिए ऑब्वियस सी बात है मे से ज्यादा स्ट्रॉन्ग डिजायर है, ठीक। तो यहाँ पर मे की जगह हम लोग किसको यूज कर रहे हैं, पॉसि-, अ, मतलब मस्ट को, ठीक, पॉसिबिलिटी शो करने के लिए। She must be exercising in park, वो शायद एक्सरसाइज कर रही होगी पार्क में। देखिए अगर ये लिखते हम she may be, यहाँ पे मान लीजिए मे होता, ठीक, she may be exercising in the park, तो मे में क्या होता है, शायद वो एक्सरसाइज कर रही हो, कॉन्फर्मेशन थोड़ा कम है, लेकिन मस्ट में थोड़ा ज्यादा कॉन्फिडेंट होके बोल रहे हैं कि वो न, मतलब जैसे यहाँ पे मान लीजिए परसेंटेज में बात करें तो यहाँ पे अगर 80% पॉसिबिलिटी है तो यहाँ पे सिर्फ 50% पॉसिबिलिटी है कि शायद कर रही हो, पर यहाँ पे ज्यादातर चांस है कि कर ही रही होगी। डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन मतलब मैं एग्जाम क्रैक करके ही रहूँगा, I must crack the exam, कि मुझे करना ही करना है ये, तो भी मस्ट का यूज करेंगे। तो देखिए कहीं इसका जरूरी नहीं है कि जहाँ पे मस्ट यूज हो रहा है वहाँ मस्ट ही यूज होगा, अगर ये सब है वो स्टेटमेंट के आपको मूड को समझना पड़ेगा कि वो किस टाइप की बातें कर रहा है। कभी-कभी उसके पीछे के दो तीन स्टेटमेंट पढ़िए, उसके आगे के एक दो स्टेटमेंट पढ़िए, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि उसका मूड क्या है। उस मूड के हिसाब से अगर वो पूरा एकदम कॉन्फिडेंट होके बोल रहा है तो मस्ट यूज करिए, अगर कॉन्फिडेंट होके नहीं बोल रहा तो मे यूज करिए। तो इस तरीके से, ठीक। फिर डिडक्शन और इंटरफेरेंस। अब देखिए डिडक्शन और इंटरफेरेंस को किस तरीके से इंडिकेट करते हैं कि देखिए डिडक्शन मतलब क्या होता है, किसी चीज को आप पता कर रहे हैं, अच्छा ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, ठीक। तो देखिए जैसे डिडक्शन में क्या होगा, ही प्रैक्टिसेस अ लॉट, वो बहुत मेहनत करता है, ठीक, वो बहुत वो प्रैक्टिस करता है तो वो एक अच्छा प्लेयर होगा। तो देखिए हम लोगों ने यहाँ क्या किया कि कोई एक्शन देखा, कोई कुछ कर रहा है, तो उसका कॉन्सिक्वेंस क्या है, ये है कि वो एक अच्छा प्लेयर होगा। हम ये सिर्फ सोच रहे हैं, याद रखिएगा सिर्फ सोच रहे हैं, कंफर्म नहीं है, कंफर्म नहीं है, सिर्फ ये हम लोग सोच रहे हैं। अब फिर जाकर के उसके बाद आ जाता है मस्ट हैव। मस्ट हैव की क्या पॉसिबिलिटी है, मस्ट हैव में आपका है कि कोई पास्ट एक्शन वही दिखाने के लिए होता है, पर यहाँ पर एक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है, याद रखिएगा एक्शन को करना चाहिए था पर किया नहीं है, एक्शन नहीं हुआ है, ठीक है। You must have finish your homework, तुम्हें अपना होमवर्क कर लेना चाहिए था, होमवर्क किया नहीं है, होमवर्क हुआ नहीं है, कर लेना चाहिए था, तो एम्फेसिस दे करके बोला जा रहा है, यही ये एम्फेसिस ही दिया जा रहा है, ठीक। फिर अब चलते हैं अगले पे।
ऑट टू, ऑट टू में क्या है, ड्यूटी है, मॉरल ऑब्लिगेशन है। देखिए ये जनरली क्या होता है कि जो हमारे समाज में कुछ धारणाएं बनी हुई है कि ये चीज होनी ही ऐसे चाहिए, जिनमें आप जैसे आप पढ़ते होंगे, कई UPSC के स्टूडेंट्स होंगे जो एथिक्स पढ़ते हैं। एथिक्स में कुछ चीजें होती हैं कि जैसे हमें अपने पेरेंट्स की सेवा करनी चाहिए, ये जगह जगह के हिसाब से बदल भी जाती है। याद रखिएगा कि जैसे किसी देश में कोई चीज एथिक्स हो, जरूरी नहीं वो दूसरे देश में भी वही एथिक्स हो, ठीक। जैसे जापान में बोल के अंदर चॉपस्टिक को खड़ा रखना ये गलत माना जाता है, क्योंकि वहां पे जब कोई किसी की डेथ होती है तो उसकी श्रद्धांजलि देते वक्त तब बोल में ऐसा किया जाता है, तो आप नॉर्मल लाइफ में ये नहीं कर सकते, ये वहां पे गलत समझा जाता है। तो ये एक एग्जाम्पल है। पर इंडिया में कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कांटा छुरी या चम्मच जो भी है, मतलब स्पून है, फोर्क हो गया, फोर्क, ठीक, तो ये कुछ भी आप उसमें लगा करके, बोल में लगा करके रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो ये अलग-अलग जगह पे ड्यूटी मॉरल ऑब्लिगेशन बदल जाते हैं। तो ऑट टू जब भी कोई मॉरल ऑब्लिगेशन है, मॉरल यानी सैद्धांतिक रूप से मॉरल, ठीक, तब जाकर के आप ऑट टू का यूज करेंगे। ये ought to, you ought to serve your parents, मतलब अपने माता पिता की आपको सेवा करनी ही चाहिए, ठीक। तो ये भी जोर देने के लिए ही यूज होता है, एम्फेसिस। पर याद रखिए सिर्फ मॉरल ऑब्लिगेशन के लिए, वरना हम क्या यूज करते हैं, मस्ट यूज कर लेते हैं, या फिर शुड भी यूज कर लेते हैं कई जगह, ठीक। तो फिर ऑट टू हैव वही हो गया। देखिए ड्यूटी ऑब्लिगेशन जो कि पास्ट में होनी चाहिए थी लेकिन नहीं हुई। ये देखिए जब हम मस्ट की जगह यूज कर रहे हैं तो सेम बात हुई ना, बस ये है कि मस्ट नॉर्मल किसी भी जगह यूज हो जाता है, यहाँ पे मॉरल ऑब्लिगेशन के लिए यूज कर रहे हैं। तो you ought not have to insulted your friends in the function, you ought not have to insulted your friends in the function. यहां पर टू नहीं होगा, स्लाइड बनाते वक्त हो गई है गलती, ठीक, ये ठीक, you ought not have insulted your friends in the function. फिर जाके देखिए एक होता है form used to. Used to का क्या मतलब हुआ, कोई हैबिचुअल एक्शन है जो पहले मैं करता था और वो सब, तो इनकी इसको यूज किया जाता है habitual action. I use to visit Lucknow by train, मैं ट्रेन से लखनऊ जाया करता था, ये मेरी हैबिट थी पहले, लेकिन अब मैंने उस चीज को चेंज कर लिया है। अब डिसकंटिन्यूड एक्शन, तो चेंज कर लिया है तो ये डिसकंटिन्यूड मतलब पहले जो करता था वो अब नहीं कर रहा हूं, तो उसके लिए भी he use to read mystery novel, पहले मिस्ट्री नॉवेल्स पढ़ता था अब नहीं पढ़ता है, ठीक है। फिर be use to, accustom to, देखिए ये जेरेंट की तरह यूज होता है। जेरेंट क्या होता है, जेरेंट कोई वर्ब उसको नाउन की तरह यूज किया जाता है, अब इसको ये समझिए, जैसे पानी के अंदर इस जा करके इस कोने से उस कोने जाने की कोई एक्सरसाइज होगी ना, कोई क्रिया होगी, उसका भी कोई नाम होगा, तो उसका नाम हम लोग क्या रखते हैं? स्विमिंग। तो ये नाम है, आप देखिए ये नाम है स्विमिंग, स्विमिंग नाम है तो यानी कि ये नाउन हुआ ना। पर अगर हम स्विम की बात करें, स्विम, तो ये क्या है? ये वर्ब है, ठीक, पर ये नाम भी है, एक नाम भी हो सकता है। तो जब जेरेंड यानी कोई भी वर्ब जब उसको हम नाउन की तरह यूज करते हैं तो उसे ही हम क्या बोलते हैं? जेरेंड बोलते हैं, ठीक। G E R U N D, ये देखिए gerund use, verb use as noun, ठीक। तो जैसे एक्सरसाइज का नाम है ना, ही इज यूज टू, क्योंकि देखिए इज क्या हो गया, ऑक्सिलरी वर्ब हो गया, यूज टू आपका मेन वर्ब हो गया, तो ये वर्ब नहीं है, ये वर्ब नहीं है, ये क्या है, ये जेरेंड है, उस एक्सरसाइज का नाम है। He is used to swimming in the deep ponds, ठीक, गहरे तालाबों में उसे तैरने की आदत है। आदत यहाँ पे मेन वर्ब है ये आदत, और है ऑक्सिलरी वर्ब। तो ये चीज है, ये लेक्चर मुझे लगता है कि आप लोगों को काफी यूजफुल होगा, इनको पूरा ध्यान दे करके पढ़िएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है। तो अगर ये आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, comment करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर दीजिए और bell icon जरूर दबाइए ताकि आप नोटिफाई हो जाएं जब भी नया वीडियो आए। Thank you.